नमस्कार, स्वागत है आपका Free Business Help में दोस्तो यदि आप हर्याना के निवासी है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत जुरूरी है अप्रेल 2018 से नए राशन कार्ड के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं लेकिन इस बार जो राशन कार्ड बनेंगे उनके लिए आपको ओनलाइन आवेदन करना होगा कैसे आवेदन करना है, कहा करना है, क्या क्या डोकुमेंट चाहिए ये सारे जानकारी के लिए आप वीडियो को अंत तक देखते रहेए दोस्तो अगर पहली बार आप हमारे चैनल का वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो के नीचे जो लाल रंग की ये सब्सक्राइब की बटन है आप इस पे क्लिक कीजिए और इसके आगे जो घंटी है इसको बजा दीजिए ताकि नए-नए बिजनस और सरकारी योजनाओं की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके अगर आप हमारे वाटसप नमबर से जुड़ना चाहते हैं तो आपका जो मुबाइल नमबर है वीडियो के कमेंट में हमें लिख कर मैसेज कीजिए दोस्तो राशनकार्ड अपलाई करने के लिए आज जो वेबसाइट है सरकार की वो क्या है सरल हरियाना.gov.in इस वेबसाइट पे आपको जाना है इस पे जाने के बाद जो आपका पेज ओपन होगा ये वाला पेज आपका ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको जो नीचे Select Department लिखा हुआ है ये वाला इस पे आप Click करेंगे Click करने के बाद में आपको कौन सा Department से लेक्ट करना है Food and Supply Department है जो हमारा राशनकार्ड बनाते है उस पे आप Click करेंगे इस पे Select करेंगे तो आपके नीचे जो ऑप्शन आएगा दोस्तो Select Service का आजाएगा आपको क्या सर्वि चाहिए अभी नए राशनकार का जो ऑप्शन है वो अप्रेल में स्टार्ट होगा अभी स्टार्ट नहीं हुआ है तो आपको तब तक इंतजार करना होगा यहां पे Apply for New राशनकार का ऑप्शन आ जाएगा अब बात करते हैं दोस्तों कि आपको Documents का क्या चाहिए और आपको क्या क्या चीज़े इसमें फिल करनी होंगी जो आपका District है, Area है, आपका Name, Father Name, House Number, Mobile यह सारी जानकारी आपको डालनी है अगर आप Email यूज करते हैं तो Email की जानकारी डालेंगे इसके बाद में जो आपकी Group Photo है Family की वो आपको इसमें Upload करनी होत है, दोस्तों आपको किस-किस Member से Sign करवाने है, कहां करवाने है, वो सारी जानकारी अभी Update हमारे पास नहीं आई है, जैसे ही Update आएगी तो हम वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उसकी जानकारी डाल देंगे, आपको जानकारी कैसी लगी हमें जरूर Feedback दीजिए, अग कोई नई जानकारी चाहते हैं, तो उसके लिए कमेंट कर सकते हैं, धन्यवाद दोस्तों